दोस्तो आज किस वीडियो में आप देखेंगे जो मारा इलेक्ट्रिक स्विच बोर्ड होता है उसके अंदर इन्वैटर के कनेक्शन कैसे करने हैं तो दोस्तो इसके अंदर हम आज इन्वैटर की वायरिंग करने वाले हैं इन्वैटर के कनेक्शन करने वाले हैं इसके अंदर सब किसम इसके अंदर inverter के अगनेशन करने वाले हैं तो इनवेटर के अगनेशन करने से पहले दोस्तों मैं आपको inverter की साइड से लेके चलता हूं आपको inverter का दिखा देता हूं कि कहां से कैसे वायर है अगे हैं इसके अंदर जो एक यलो कलर का वायर है यह वाला वायर हमारा स्विच बोर्ड के अंदर जाएगा यहां से शिरफ एक ही वायर जाएगा दोस्तों जो की फेज वायर होगा न्यूडल वायर दोस्तों आपको बता जाता हूँ common वायर होता है house wiring में वही inverter को चार्ज करने के लिए होता है जब power चली जाती है तो जब चार्ज करते हैं जिस वायर से उसी वायर से return हमें गर पे मिल जाता है तो इसलिए हम यहां से एक सिरफ फेज वायर लेके जलते है न्यूडल हमारा common हो गया जो इसके अंदर पीछे शोकेट लगी हुए दोस्तों यह शोकेट के राइट साइड में फेज वायर होता है ठीक है और इसके battery के connection बगरा है ठीक है और तो आगे connection देखते हैं दोस्तों wiring करने से पहले हमने इसकी power off कर ली है power को off कर लेना है क्योंकि हम wiring करते समय कोई wire को छून आ जाए और current लग सकता है इसलिए हम इसकी power को off कर दिया है ठीक है दोस्तों अभी हम इसकी अंदर wiring कर लेते हैं जो मैंने आपको वहां पर wire दिखाई दोस्तों यहां पर एक wire दली हुई है जो की inverter की wire है वहां पर yellow color की wire थी बट यहां पर यह white color की है बीच में हिजवाइट लगा के कही ना कहीं से लेके आया हुआ हुआ electrician अगर आपके यहां पर यह नहीं डाल रखी है तो आप वहां से एक direct connect करके इस switchboard के पास लेके आ सकते हैं तो चलिए अभी हम इसकी connection करते हैं दोस्तों इसकी connection करने से पहले हमें सिर्फ एक बात ध्यान में रखनी है जो हमारी इसके अंदर main supply का जो फेज आया हुआ है वो यह वाला दोस्तों आप भी अपने switchboard के अंदर देख लेना यह वाला wire है इसको हमने जिस भी switch के अंदर हमने connection करने है inverter के वहां से हमने main supply को हटा देना है और inverter का जोड़ देना है लेकिन हमने यहां पर क्या करना है यहां पर पूरे के पूरे switchboard के अंदर inverter का connection देना है तो इसलिए हम यहां पर क्या करेंगे जो हमारा main supply का जो लगा हुआ है wire इस comb यहां से बिल्कुल permanently हटा देंगे और यहां पर inverter का connection जोड़ देंगे दोस्तों आप ही देख सकते हैं हमने यहां पर main supply से अटा लिया है और मैंने आपको पहले बताया था कि जो inverter जो indicator है दोस्तों उसको हम main power supply पर रखेंगे तो इसलिए हम इसको इसको इसके साथ ही जोड़ देंगे जिससे कि में पता लगता रहेगा कि पावर सप्लाई है या नहीं है घर के अंदर अगर आप इसको भी inverter पर जोड़ना चाते हैं तो इसको यहां से की वज़ाए वहीं पर रहने दीजिए यह इसको इस तरह से ट्विस्ट करके और इसके उपर टेप मारके हम छोड़ देंगे टेप लगा आगर छोड़ देने आगे ठीक है दोस्तो अभी हम इसके उपर टेप लगा देते हैं टेप लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर टेप नहीं लगाएंगे तो यह कहीं न कहीं टच करेगा टच करेगा तो ब्लास्ट वगएरा स्पार्व वगएरा कुछ भी हो सकता है आपसा वह टेप अच्छे से लगा दे नहीं है दोस्तो यह तो हमने यहां से इसके स्विच बोड से हटा लिया है अभी बार ये आती है इसके अंदर connection करें की, इसके अंदर connection कहाँ पर करें, inverter के connection decisionước realizing करें के लिए दौस्तों हमें permitter की वायर है, इसको छील लेनाया इसको हम छील लेंगे पहले इसकी tape उतार, tepe खोल के देख लिते हैं दोस्तों ये inverter की wire टेप इसलिए लगा रखी क्योंकि पीछे से इनिवेटर ओन है यहां पर फेज सप्लाई आई हुई है लेकिन आपने जब कनेक्शन करने है तो इसको बंद करके करने हैं ठीक है दोस्तों ताकि करेंट वगएरा ना लगे इसको थोड़ा लंबा चील लेते हैं टीidd remote कर लेकते हैं थाकि इसके अंदर जा सखें तीक दोस्तों इसके अंदर भी क्या करेंगे जो अहां से यह खोली थे वायर उसके अंदराम इसको इसके अंदर भी ढाल देंगे और दूसरे स्विच के अंदर भी ढाल देंगे तो इससे क्या होगा दोस्तो हमारे जितने भी स्विच लगे हुए है तो दोस्तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इनमेटर की वायर जोड़ दी है इसके तुरो यह लिंक लगे हुए अंदर दोस्तों इसके तुरो इसमें आगी इसमें ईसमें और यह वाइट कलर की वायर जुड़ी हुग यहाँ से उपर वाड़े में भी आगी तो अभी आप देख सकते हैं, यहां से इसको ओन, ओफ लाइट को ओन कर सकते हैं, आप देशकते हैं, खुड़ी सी रोशनी हो रही है, ठीक है, और हमारा फैन भी चल गया है, ठीक है, और एक इंडिकेटर हमारा ओन नहीं हो, क्योंकि जब पावर सप्लाई ओन होगी, तब ही ह जब चली हम इसकी पावर सप्लाई को ओन कर देते हैं, तो इंडिकेटर भी हमारा ओन हो जाएगा, तो दोस्तो अभी आपने घर पे असानी से इस तरह से पूरे स्विच बोर्ड के अंदर इंवेटर के कनेक्शन कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी दोस करना सीख जाएं, तो दोस्तो आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जुरूर बताएं, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसका लाइक और शेयर जुरूर दें, दोस्तों मैंते हैं नेक्स वीडियो में कब तक के लिए जैहिंद, वन्देमात्रम। जार हिरूर सुरूर्स वीडियो